का स्वागत है मेरे चैनल टेक टाइज में आज हम बात करेंगे इंस्टाग्राइम के बारे में चलिए विडियो सुप्राइब कीजी घंटा रवागे तो अगर आप नहीं जानते तो इंस्टाग्राम वान ओव द बिगेस्ट सोसाल नेटवर्किंग साइज है फेस्बुक के बाद जिसको एक्वियार और ओन करता है फेस्बुक खुद ही जिसमें आप विडियो सेयरिंग सोसाल मीडिया साइज भी इसको कहते है इसको क्रियेटेट किया था केविन ने और माइक एंट लॉंच हुआ था 2010 में विडियोस फॉन 10 के लिए भी है और विडियोस 10 एप्रिल 2016 से 2000 अक्टबर तो आप देख सकते हैं ऐसा कुछ दिखता है इंस्टागेम बहुत ही हेमास है ये साइट तो इंस्टागेम बहुत सारे लोग इंस्टागेम करते रहते हैं तो इन्वेंट किया केविन ने तो आप आप देख सकते हैं ऐसा कुछ आपको मिलेगा देखने को हाँ गाईज और वेस अगर स्टेबल आप देख सकते हैं एंड्रोड के लिए 5 देख सकते हैं और आज ही रिलीज हुआ है और आप देख सकते हैं हर फोन के लिए आलाग होता है आईएस के लिए 150.5 MB का है और आईडोड के लिए 39 MB का है लेस और गेड़ाद देख सकते हैं और आईएस के लिए 29 लैंग्वेज लैसेंस फ्री वायर है तो गलोबाल पे है फेवररी 2019 का तो आप तो बहुत ही अच्छ इस में आप हैस्टाई उस कर सकते हैं बहुत सारे फिल्मिंग रेसियो हैं बहुत सारे वीडियो हैं बहुत सारे वीडियो इन्फुलाइनस आप कर सकते हैं आपका मैं बाता दूँ अभी सबसे लाइक वीडियो अब फेस्टागेम पे है 2019 में दा मूस्ट फोटो ऑन इस्ट जो 18 मिलियन का लाइक काईली जेनर के डॉटर के फोटो थे उनसे ज़्यादा है इस फोटो में इसमें 50 मिलियन लाइक हैं उस एक में आप ऐसा कुछ दिग रहे हैं सैन फ्रांसिस का पहली बार इसको हुआ है केविन स्टेफर पोस्टेड दा फास्ट फोटो टू इंस्टागम जूलाई 6 दो हाजाद दस दा फोटो सो ए डॉग इन मेक्सिको एंड इस गल्फ्रेंड से फूट तो हाँ फोटो कैसा फोटो था वो मेक्सिम में एक कुत्ता और गल्फ्रेंड के पैरों के फोटो थे दा फोटो हाज इन्हान्स यूजिंग इन्स्टागम से एक्स्पी आरो टू फिल्टार वाँ October 6, 2010 में Instagram iOS पे officially release हो गया through App Store In February 2011 में it was reported that Instagram had raised 7 million in a series ए फंडिंग तो 7 million इनने कमा लिया था और April 3, 2012 में Instagram was released for Android Android के लिए release हो गया, it was downloaded more than 1 million time in less than one day एक दिन में 1 million download हो गया इसको बुआ और March 12 में The Wall of Street Journal ने इसको बहुत अच्छे से बताया पर उसी सेम मांथ को Facebook ने इसको Instagram को 1 billion dollar में cash और stock में खरी दिलिया तो जब ये Facebook का हो गया तो Mark Zuckanwar ने इसको बहुत सारे चेह किया और आज का जो आप Instagram देख रहे हैं तो Mark Zuckanwar का ही देन है और आभी Facebook बहुत अच्छे से काम कर रहा है तो अगर मैं बात करूँ तो ये अब बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है बहुत सारे लोग यहां पर आ रहे हैं और September 2018 के बात करूँ तो उन दोनों ने Stand Up के दिये Stopping Down Instagram तो Instagram के साथ उनका भी बहुत लवड़ा चल रहा है क्योंकि फेजुक ने खरीद लिया Instagram को पर वोग ने बहुत अभी लवड़ा कर रहे हैं तो हां ऐसा कुछ हो रहा है फीचार और फूल के बात करूँ बहुत सारे एडिटिंग फीचार ने Instagram में आते हैं फोटो और वीडियो बहुत सारे एडिटिंग आपको रह सकते हैं एक्स्पोर कर सकते हैं फोटोग्राफिक फाइल आप देख सकते हैं यहाँ पर स्किंसोल लेकि कौन कौन से ओप्सेन इंस्टागेम में एडिटिंग के बहुत सारे ओप्सेन आपको दिये गये हैं IGTV भी आ चुका है Instagram डारेट भी आ चुका है Instagram Stories है और बहुत सारे चीज आपको यहाँ पर Monetization है यहाँ पर तो आप देख सकते हैं और Standalone App है कुछ Standalone App उसके साथ third party services भी यहाँ पे हैं behavior अगर मैं बात करूँ तो characteristic behavior तो आप देखते हैं यूजर बहुत सारे मज़ेदार photo वीडियो आप्डोर्ड करते हैं, editing कर सकते हैं trend बहुत चलते हैं criticism देख सकते हैं criticism इनको अच्छे से ही मिला है तो criticism हुआ है guys ये कोई छूटी बात नहीं criticism तो हुआ है negative comment बहुत ज़्यादा आते हैं Instagram पे, mental health पे ये effect फेलता है तो बहुत सारे चीज़े हुए है rape threat हुआ है तो August 27 hacking हुआ है और ऐसे ही चल रहा है China में, क्या हुआ Instagram चाइना में blocked है strict action लिया गया है टाड़की और कूरिया में भी कुछी दिन के लिए ये था और फिर से Instagram ब्लॉक हो गया बहुत सारे आवर्ड इंकों मिले और popular culture में भी Instagram है तो हाँ दोस्तों यही था मेरा छोटा सा वीडियो Facebook सीरीज का ये है वीडियो अगर आपको पसंद है सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब के बाद घंटा दवाए मैं मिलता हूँ मेरे आगले वीडियो में Have a nice day guys Bye